Hello, good evening and welcome back to my channel. और शाम का टाइम है, शाम की चाय मेरी मैं मैंने दूध डाल दिया, मतलब बन रही है शाम की चाय। और दोपहर में मैंने ना मूंग की दाल जो है ना वो मैंने भिगो के रखी थी और ये धुली हुई दाल है, छिलके वाली नहीं है, हरी वाली। तो आप देख सकते हो दो ढाई घंटे में ना ये जो दाल है ना वो अच्छे से हो जाती है। तो बस अभी मैं बनाऊंगी इनकी बड़ियाँ। तो इनको इसको मैंने अच्छे से धो लिया है, इसका पानी जो है मैंने निकाल दिया है। इसमें मैंने एक अदरक का टुकड़ा डालकर और इसको मैं पीस रही हूँ। तो इसको ना मैं बहुत कम पानी डालकर पीसूँगी क्योंकि मुझे इसका एक गाढ़ा सा वो बनाना है, पेस्ट बनाना है, क्योंकि मुझे इसकी बड़ियाँ बनानी है इसलिए। तो अभी चाय भी बन रही है तो सोचा कि चलो पहले ये काम कर लेती हूँ। चाय जब तक उबलती है तो काफ़ी अच्छे से जो है ना तभी टेस्ट आता है चाय में। मैंने इसमें डाल दिया है गार्लिक गार्लिक अरे सॉरी जिंजर का पेस्ट और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है इसमें कसूरी मेथी। आप चाहो तो इसमें धनिया के पत्ते भी डाल सकते हो। और ये है जीरा। और इसके बाद मैं डालूँगी, मैंने इसमें हल्दी नहीं डाली थी, बस इसके बाद थोड़ा सा नमक डालना है और थोड़ा सा डालूँगी मैं खाने वाला सोडा, जिसको हम खाने में यूज़ करते हैं ना, वो वाला सोडा मैं डालूँगी। आधा आधा एक चुटकी डालूँगी, बहुत एक चुटकी। तो बस इसको मिक्स करके मैं इसको पंद्रह मिनट के लिए जो है ना मैं रख दूँगी, ताकि जो है ना ये अच्छे से ना और फूल जाए। और जो मैंने इसमें सारे मसाले वगैरह, मसाले तो नहीं है, जो भी मैंने डाला है इसमें वो अच्छे से ना इसमें मिक्स हो जाए। तो बस अभी मैं इसको रख दूँगी पंद्रह मिनट के लिए और मैं लेके जाऊँगी चाय, जो कि चाय जो है ना मेरी लगभग तैयार हो चुकी है और अच्छे से जो है ना मेरी पक भी चुकी है। और ये वाला जो डिनर है ना ये स्पेशली जो है ना हमारे गोलू के लिए बन रहा है, क्योंकि ये मैं पहले भी बना चुकी थी और फिर उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था युवान को, तो सोचा कि चलो फिर से बनाती हूँ। वैसे खैर इसको जो है ना हम तेल में भी इसकी जो बड़ियाँ हैं वो भी हम निकालते हैं, मतलब तोड़ते हैं, बट इस बार जो है ना मैं मतलब वैसे जो है ना मैंने जो बनाया था पहले बार में तो वो मैंने स्टीम से बनाया था, तो उसको बहुत पसंद आया था और ज़्यादा हैवी भी नहीं हुआ, क्योंकि देखो हम जब कोई भी चीज़ तलते हैं ना तो उसके लिए हमें डीप फ्राई करना पड़ता है, है ना, तो वो भी थोड़ा सा हैवी हो जाता है। और ये वाली जो बढ़िया है ना, ये जो बनाऊंगी मैं स्टीम से बनाऊंगी, बहुत ही इजी है, आपको भी शायद पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखो एक तरफ जो है ना इसमें पानी अच्छे से उबल चुका है, तो उबाल भी आ रहा है। तो चलनी में मैंने ले ली, थोड़ा सा घी लगा लिया है, आप चाहो तो रिफाइंड भी लगा सकते हो, बट इससे क्या होता है ना घी का एक बड़ी में जो है ना वो अच्छे से वो आ जाएगी, खुशबू आ जाएगी, उसकी स्वाद भी आ जाएगा। इसलिए तो थोड़ी छोटी करके हमें इसमें डालनी है, बढ़िया बनाने तोड़नी मतलब डालनी है। और जब हम इसको पकाएंगे ना, जब हम सब्ज़ी बनाएंगे तो ये जो बड़ी है ना पानी में डालती थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी, तो इसलिए ना थोड़ी छोटी छोटी ही बनाइए, ज़्यादा बड़ी नहीं, नहीं तो फिर वो और ज़्यादा बड़ी हो जाएगी जब हम इसको उसकी सब्ज़ी बनाएंगे। इसलिए तो मैंने सारी जो है ना थोड़े थोड़े करके मैंने डाल दी है और तीन बार में मैंने मेरी जो सारी जो बढ़िया थी वो बन गई थी।
और सुबह मैंने कपड़े वॉश किए थे तो वो भी सूख चुके हैं। तो अभी बड़ी जो है ना अभी मेरी स्टीम ले रही है, कम से कम दस से पंद्रह मिनट तो वो स्टीम लेगी। तो सोचा कि चलो छोटे मोटे काम अपने निपटा लेती हूँ, जैसे कि कपड़े निकालना, उतार लिए हैं तो उनको मैं आराम से लगाती हूँ तय। और घर में झाड़ू लगानी है वो भी भी काम है, क्योंकि अभी तो टाइम तो काफ़ी था, अभी सूरज भी नहीं ढला था इसलिए। तो चलो कर लेते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। बड़ी में देखो बिल्कुल भी जो चाकू है ना वो चिपका नहीं है, मतलब उसमें अच्छे से जो है ना जो बड़ी जो है ना वो चिपकी रही है। तो अंदर से जो है ये पक चुकी है, तो मैं इसको निकाल लेती हूँ। निकालने में थोड़ी सी मेहनत लगी है बट अच्छे से जो है ना ये निकल भी गए। मैं आपको दिखा भी रही हूँ कितने अच्छे लग रहे हैं ना। और अगर आप चाहो ना इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हो अगर बड़े लोग खा रहे हैं, और ऐसे गोलू और बेटी खाएगी जिसकी वजह से मैंने इसमें नहीं डाले हैं। तो बस ये अच्छे से मेरी जो बड़ी है ये बन चुकी है और बाकी के जो है वो भी मैं भी बना लेती हूँ। बनाने में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगा था बट इसकी सब्ज़ी बड़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी, बहुत ही ज़्यादा। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो मैं अब मैं ना सब्ज़ी के लिए मसाला तैयार कर रही हूँ, क्योंकि नवरात्रे चल रहे हैं तो नवरात्रे में प्याज और लहसुन तो खाएँगे नहीं, तो मैंने इसमें टमाटर डाल दिया है। तो अगर आप सब बड़े हो तो बड़े खाना चाहो तो आप हरी मिर्च डाल सकते हो। बढ़िया जो है मूंग की दाल की बन चुकी है। और ये जो है ना मैं सेकंड बार बना रही हूँ, फर्स्ट टाइम बनाया था तो युवान को बहुत पसंद आए थे, सभी को बहुत पसंद आए थे। तो स्पेशल जो है ना हमारे युवान के लिए ये जो है डिनर बन रहा है। युवान को देखो मैं वैसे भी खिला रही हूँ, उसको वैसे भी पसंद आ रहे हैं, थोड़ा सा है, दो उसने खा लिए हैं। तो ये है बन चुके हैं। थोड़ा सा टाइम लग गया है इसमें कि देखो जब हम कोई स्पेशल चीज़ बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगता ही है, है ना। तो ये मेरे बढ़िया बन के तैयार हो गया। बस फटाफट से मसाला तैयार करते हैं क्योंकि सात का सात बज चुका है और आज का मौसम भी थोड़ा सा अजीब सा हो रहा है, ऐसा लग रहा है बारिश आएगी रात को। तो सात बज गया है और फटाफट से बनाती हूँ क्योंकि मैं दोनों बच्चों को इस टाइम पर खाना देना स्टार्ट कर देती हूँ। थोड़ा सा लेट हो गया है क्योंकि बढ़िया बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है इसलिए। तो चलो फटाफट से बनाते हैं। इसमें बस मुझे अब पीसना है और धनिया मेरे पास पिसा हुआ नहीं रखा हुआ है, तो मैं धनिया जो है ना मैं डालूंगी और ये वाला जो साबुत धनिया है ये बाद में पीसूंगी, ख़त्म हो गया इसलिए। तो मैं इसको ऐसे डाल देती हूँ, पिस जाएगा इसके साथ। ऐसे भी मसाले बनाओ ना, ऐसे आ, सारे मसाले पहले डाल दो पीसने में ही, तब भी सब्जी काफ़ी अच्छी बनती है। चलो बनाते हैं।
तो चलिए बनाना स्टार्ट कर देते हैं। मसाला मेरा पिस मतलब पिस गया है और अभी मैंने डाल दिया इसमें सरसों की, सरसों का तेल डाल दिया है। सरसों का तेल हमें अच्छे से गर्म करना होता है और वो गर्म कैसे पता चलता है कि गर्म हो चुका है, जब इसमें से धुआं निकल जाता है ना तो समझ लिया हमारा जो सरसों का तेल है ना वो अच्छे से पक गया, मतलब अच्छे से गर्म हो चुका है।
तो और वो ना हल्का भी हो जाता है गर्म करने के बाद ना, तेल हल्का हो जाता है। अगर हम थोड़ा सा ही गर्म हो जाएगा और धुआँ नहीं निकलेगा तब करेंगे तो तेल भी हैवी हैवी सा हो जाता है और ना सब्ज़ी भी उसकी थोड़ी सी ना ऐसी बनती है, मतलब ऐसा लगता है कि हाँ सरसों के तेल में बनाई गई है। तो इसलिए जो है ना मैं तेल को अच्छे से गर्म कर लेती हूँ, उसके बाद ही जो है ना मैं मसाला डालती हूँ। तो मसाला भी मेरे जो है ना तीन चार मिनट के लिए मैंने ऐसे ढक के पकाया था और पकाने के बाद मैंने इस पर सारे मसाले डाल दिए हैं। तो इसके बस इसको अच्छे से जब तक हमारा मसाला अच्छे से भूनता है ना, जितनी देर तक हम भूनेंगे उतनी देर तक जो है ना उतना ही मतलब सब्ज़ी में जो है ना स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। तो देखो मेरा मसाला अच्छे से भून चुका है और इसमें जो है ना तेल भी अलग हो गया है, तो दिखाई भी दे रहा है। तो इसमें डालते हैं हम दो चम्मच दही, और दही जो है ना मैंने घर में जमाई हुई है, तो फ्रेश वाली दही है। अच्छे से इसको मैं मिक्स कर देती हूँ। फिर मैं पाँच या छः मिनट के लिए फिर मैं इसको ढक के पकाऊंगी ताकि जो आ, मसाला जो है ना और भी अच्छे से पक जाए। तो आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे से हो गया है और थोड़ा बहुत मेरे बर्तन निकल गए हैं, उसको भी मैं साफ़ कर देती हूँ। साथ साथ में किचन भी साफ़ होती रहती है और हाथ ही हाथ में मैं बर्तन को भी साफ़ करती रहती हूँ, सिंक में बर्तन मैं नहीं रखती हूँ। तो आरना और युवान दोनों भी खेल रहे हैं और बस अभी मैं आटा भी लगा के रख दूँगी ताकि आटे को भी ना थोड़ा सा मतलब पंद्रह मिनट के लिए या पाँच मिनट के लिए जो है ना मैं रख के ढक के रख देती हूँ, क्योंकि उसकी जो रोटी है ना वो नरम नरम भी बनती है और फूली फूली भी बनती है इसलिए। तो देखते हैं कि इस बार युवान को सब्ज़ी पसंद आती है कि नहीं आती। और आरना को तो आरना ने जो ऐसी है ना वो भी ऐसी खा ली थी, उसको ना वो कह रही थी मम्मी पकौड़े हैं मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे लग रहे हैं पकौड़े, तो आपने इसके इसके साथ में चाय बना दो। तो मैंने बोला इसके साथ चाय नहीं बनेगी, अगर तुम्हें चाहिए तो तुम मैं दूध दे दे सकती हूँ। उसने आजकल दूध भी पीना बहुत कम कर दिया है, कह रही मैं दूध दूध से ना बोर हो चुकी हूँ, इसलिए मुझे दूध नहीं पसंद है। बट अब यह है कि मैं ज़बरदस्ती पिला देती हूँ उसको, सुबह शाम तो देती देती हूँ। तो देखो मसाला अच्छे से पक चुका है और इसमें मैंने आप आप अपने अकॉर्डिंग जो है ना पानी रख सकते हो, क्योंकि बड़ी जो है ना वो भी पानी पी लेती है इसलिए। तो मैंने थोड़ा ज़्यादा ही पानी रखा है, इसमें उबाल आएगा काफ़ी अच्छे से मैं उसको पानी को पकाऊंगी, उसके बाद जो है ना फिर मैं उसमें बड़िया डालूँगी। तो बस एक तरफ जो है ना अभी हम फटाफट से आटा भी लगा लेते हैं। तो पानी मेरा अच्छे से पक चुका है, कम से कम मैंने पंद्रह मिनट तक इसका पानी जो है मैंने पकाया है, थोड़ा सा कम कम हो गया है पानी। अब इसमें बढ़िया डाल देते हैं और एक उबाल एक उबाल आने के बाद मैं पाँच मिनट के बाद, पाँच या चार मिनट के बाद जो है ना गैस को बंद कर दूँगी, नहीं तो फिर ये जो बढ़िया है ना ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, पानी ज़्यादा पी लेगी इसलिए। तो बस इसको अभी करते हैं और पाँच या चार मिनट के बाद जब मैंने देखा तो मैंने इसमें कसूरी मेथी डाली, क्योंकि धनिया का पत्ते मेरे पास ख़त्म हो चुके थे। आप चाहो वो भी डाल सकते हो, गरम मसाले भी डाल सक डाल सकते हो, तो उससे भी काफ़ी अच्छा स्वाद आता है। तवा रख दिया है, अब बनाते हैं। मेरा आटा भी मैंने देखो गूंद के लगा दिया था, तो अब बनाते हैं बच्चों के लिए पराठे गरम गरम। और ये पराठे के साथ ही ये वाली जो सब्ज़ी है पसंद अच्छी लगती है।
तो बेटे की भी थाली तैयार और बेटे की भी थाली तैयार। तो चलो लेकर चलते हैं बाहर और पूछते हैं आरना से। गोलू तो बताएगा नहीं, गोलू का कैसे पता चलता है कि उसको पसंद आ गई है सब्ज़ी। जब वो एक बार खा लेता है ना तो वो सब्ज़ी को फिर से देखता है, तो हमें पता चल जाता है कि हाँ युवान को काफ़ी पसंद आई है सब्ज़ी। तो आरना खुद से खाएगी, युवान को मैं खिलाऊंगी। तो चलते हैं, देखते हैं कैसा रहता है उसका। खैर उसको पसंद तो आ ही गए थे, खीरा भी वो खा लेता है, धीरे धीरे खाता है खीरा, बट खीरा भी खाने लग गया तो उसको मैंने खीरा भी लेकर आ गई। दही भी खा लेता है वो अच्छे से। तो युवान को बहुत पसंद आया था। और अब ये दोनों अपना खेल रहे हैं। खाना वाना इसका गोलू का जो है ना थोड़ा सा खाना बच, थोड़ी सी पराठा बचा हुआ है, आरना ने अपना फिनिश कर लिया। और ये हो गया था नेक्स्ट डे। तो हम दोनों मतलब मैं उठकर आई थी, मुझे इतनी तेज़ नींद आ रही थी तो मैं ना सोफ़े पर लेट गई थी, तो मुझे नींद आ गई। तो युवान आया, वो मेरे ऊपर आकर लेट गया, तो वो टीवी देख रहा है और मुझे नींद सी आ रही थी। तो बस इसके बाद मैंने कोई वीडियो शूट नहीं की नहीं की और अब मैं यहीं पर ही अपना वीडियो का भी एंड करती हूँ। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और जो सब्ज़ी मैंने आपके साथ शेयर किया ना वो ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा आप सब अपने घरों में, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।